आज हमको यहाँ बैठे हुए इक्कीसवां दिन है और हमको पूरा एक मंथ हो गया मतलब क्योंकि डायरेक्ट आके हम यहाँ बैठ नहीं गए, हमने मतलब धरने बैठने के लिए सबको व्यवस्थित किया। एक महीना हो गया लेकिन सरकार बिल्कुल हमारी नहीं सुन रही, आश्वासन देती जा रही है लेकिन कुछ लिखित में नहीं दे रही। हम इतने परेशान हो गए कि अब तो कुछ समझ में ही नहीं आता। इस देश मतलब एक टीचर को ही मतलब इतना धरने पे बिठा दे, इस देश की दुर्दशा ही है जो कि मतलब ऐसे लोग पैदा होने लग गए। अगर सरकार को गलत लगे ना तो लगे, हम इतने परेशान हो चुके हैं क्योंकि जो हमारे देश को आज़ाद करके गए थे ना वो लोग वो लोग तो चले गए स्वतंत्र करके, लेकिन वापिस से ऐसे लोग पैदा होने लग गए कि जो परतंत्र करते जा रहे हैं। अब लोकतंत्र बचा ही नहीं, राजतंत्र आ गया, क्योंकि कांग्रेस बीजेपी आ रही है, ये राजा बन जाते हैं और हम ही जनता चुन के भेजते हैं, इनको राजा बनाते हैं और ये हमारा ही शोषण करते हैं। क्योंकि गरीब परिवार की बहन बेटियां यहाँ सड़कों पे डोल रही है तो और इस देश की दुर्दशा क्या हो सकती है? कोई पैसे वाले की तो बैठेगी नहीं, और पैसे वाले की भी अगर पढ़ाई करेगी ना और उनकी बेटी भी अगर पढ़ाई करेगी ना तो वो अगर हमारी जैसे मेहनत करेगी तो वो भी अपना हक आके मांगेगी इसके लिए। तो इससे उनसे यही है सरकार से कि तुम हमको अपनी बहन बेटियों से लेके देखो कि हमारी बहन बेटियां ही वहाँ पे बैठी है, और इस मतलब इस शब्द को ऐसे उनकी मतलब क्यों दया नहीं आती, मतलब ऐसे इस देश की दुर्दशा क्यों बिगाड़े जा रहे हो कि मतलब हमारा बिल्कुल नहीं बचा ये लोक लोकतंत्र नहीं है, राजतंत्र आ गया वापिस से। अगर ऐसा चला ना तो बिल्कुल लोकतंत्र खत्म हो जाएगा, वापिस राजतंत्र होएगा और वही जैसे पहले मतलब देश की दुर्दशा थी ना वही दुर्दशा हो जाएगी, कोई देश उन्नति नहीं करेगा। क्योंकि बेरोजगारों को अरे इतना हल्के में ले रही है ये सरकार, ऐसे क्यों नहीं सोचती? अगर हमको आचार संहिता का डर है कि हमारी ज्वाइनिंग अटक जाएगी तो उनको भी तो डर लगना चाहिए कि इलेक्शन आ रहे हैं, उनको हम कैसे वोट दे देंगे, वो हमको एक हजार ही कैसे मान सकती है? इतने बेरोजगार चारों तरफ घूम रहे हैं, सड़कों पे बैठे हैं, कि हमारे परिवार नहीं है? अगर उनकी बहन बेटियों के साथ उनके बच्चों के साथ हो ऐसा अगर कोई शोषण करे तो क्या वो खुद खुश हो जाएंगे उनको वोट देने के लिए? हमारे परिवार वाले बिल्कुल नहीं होंगे और ये सरकार नहीं आएगी अगर हमको ज्वाइनिंग नहीं दे के गई ना तो कभी वापिस नहीं आ सकती। इसलिए सरकार से यही गुजारिश है कि तुम हमको कांग्रेस सरकार की तरह मतलब झूठी दिलासा दे के मत जाओ, हमारे परिवार की खुशियां मतलब वापस लौटा के और हमको ज्वाइनिंग स्कूलों में पहुंचा के जाओ।
जैसे जैसे ये आचार संहिता नज़दीक आ रही है वैसे वैसे हमारा मानसिक प्रेशर बढ़ता जा रहा है। सर 2016 और 18 में वसुंधरा सरकार ने एडिशनल वालों को नियुक्ति दी थी, तो फिर ये ये भाजपा सरकार हमें नियुक्ति क्यों नहीं दे दे रही है? ये मैं राम राज्य सरकार से सवाल करना चाहता हूँ। बांसवाड़ा है सर। हाँ, हम सब मानसिक, आर्थिक और सामाजिक परेशानियों से बहुत दुखी है सर। तो इस राम राज्य सरकार से हम पूरे राजस्थान के कोने कोने में ज्ञापन दे चुके हैं, फिर भी हमारी यह सरकार कोई सुध नहीं ले रही है। तो मैं इस राम राज्य सरकार से निवेदन करना चाहता हूँ कि हमें आचार संहिता से पहले अति शीघ्र नियुक्ति दे दे। अगर हमारी बात इन बात की मांगों को सही समय पर पूरा नहीं किया जाता है तो इस भाजपा सरकार को आने वाले लोकसभा चुनाव में भारी नुकसान उठाना पड़ेगा।
सरकार की तरफ से हम ये चाहते हैं कि हमें एक जल्द से जल्द सूचना दें, ऑर्डर दें, हमें खुशी मिले कि सर हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि जब एक जनता होती है ना तो एक अपने में से एक राजा चुनती है अपने विश्वास पर कि वो जनता ये सोचती है कि भाई हमें ऐसे राजा का निर्माण करें जो हमारे दुख दर्द को समझ सके। और जब जनता उस राजा को राजा चुनती है तो राजा का फ़र्ज़ होता है कि राष्ट्र में जो भी चल रहा है, जो भी होता है, एक पत्ता भी हिले तो उसकी जानकारी एक राजा को होती है। और जिस राष्ट्र में शिक्षक शिक्षा से बाहर हो, शिक्षा के स्थल तक ना पहुँचे, तो फिर ये एक राजा के लिए ये बात बिल्कुल सौभाग्यशाली नहीं है, क्योंकि क्योंकि शिक्षक एक दर्शन होता है, शिक्षक एक राष्ट्र का विकास होता है, शिक्षक एक धर्म होता है, शिक्षक एक योग्य पुरुष होता है जिसको अपने स्थान पर अगर ना मिले तो वो अयोग्यहीन के लायक हो जाता है। और जब वो एक राष्ट्र का निर्माण करता है तो राष्ट्र का निर्माण करने के साथ साथ उस राजा का भी निर्माण होता है कि हाँ, हम इस प्रजा को अपन कैसे समझ सके। तो मैं सीएम साहब सरकार से निवेदन करता हूँ कि हमें जल्द से जल्द ज्वाइनिंग दे। अगर आप हमारा आप हमारे राजा हो, हम आप, आप तो आपकी प्रजा का ही दुख नहीं समझ सके, दुख नहीं हर सके, तो फिर जीने का ही अर्थ क्या रह जाएगा, शिक्षा का ही अर्थ क्या रह जाएगा, पढ़ने का ही अर्थ क्या रह जाएगा। एक राष्ट्र का विकास एक शिक्षक कर सकता है और राष्ट्र में जीने के लिए और राष्ट्र को विकसित करने के लिए और राष्ट्र को आगे मार्ग देने के लिए एक शिक्षक का होना आवश्यक है। जिस प्रकार आप ये सोचते हैं कि हाँ, मैं एक राजा बनने पर मैं एक अपनी प्रजा को मार्ग दे सकूँ, पर प्रजा के लिए कुछ कर सकूँ, तो हम भी आपकी प्रजा ही हैं, आप हमारे राजा हैं, हमें ज्वाइनिंग प्रदान की जाए और हम हम भी हमारे परिवार के दुख हर सके, हम भी हमारे परिवार को देख सकें। हम परेशान हैं, 2018 से उन्नीस से भर्ती देखते देखते आ रहे हैं, इक्कीस में भर्ती रद्द हो गई, बाईस तेईस में प्री मेंस का हमने पेपर दिया, उसके बाद में हम यहाँ पर अटके पड़े, बल्कि 2016, 18 और 21 तक की भी भर्ती में ज्वाइनिंग दी गई थी। लेकिन अगर ऐसा हमारे साथ ऐसा क्यों किया जा रहा है? आचार संहिता पहले लगी, कोरोना काल हमने देखा, कोरोना के बाद में अब फिर यहाँ से विधानसभा के चुनाव के बाद में लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं, फिर आचार संहिता लग जाएगी। जब आप हमारे दुख नहीं हार सकते, प्रजा के बारे में सोच नहीं सकते, तो फिर राजा का अर्थ ही क्या रह गया? आपको समझना होगा सीएम साहब, हम आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करते हैं कि, कि हम आपकी दुग्ध प्रजा को, हम आपकी दुग्ध प्रजा है, हमारे दुख को समझकर आप हमें नियुक्ति प्रदान की जाए, ताकि हम भी एक राष्ट्र का निर्माण कर सके, एक विद्यालय में जा सके, एक स्थान, अच्छा स्थान प्राप्त कर सके, जहाँ हमें और हमारे विद्यार्थियों को खुशी मिले।